Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सवित और आप देख रहे हैं tej nigahen news. अभी हमारे साथ मौजूद हैं प्रमोद गुप्ता जी, निगम पार्षद यमुना विहार वार्ड। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे चैनल में।
धन्यवाद।
सर, आपके वार्ड में कोई ऐसा हो भ्रष्टाचार हो रहा है? नहीं तो केजरीवाल जी आ जाएंगे भ्रष्टाचार को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि उन्होंने कहा है कि हम बहुत स्वीट आतंकवादी हैं जो बिजली, पानी, शिक्षा सब मुफ्त देते हैं, और कहीं भ्रष्टाचार होता है तो उसकी माँ बोलती है कि सो जाओ नहीं तो भ्रष्टाचार को ख़त्म करने वाला आतंकवादी आ जाएगा।
<laughs> ये एक परिहास का विषय है, यह हास्य का विषय है जो इस प्रकार की बयान हमारे delhi के मुख्यमंत्री जी, delhi के बेटा जो अपने आप को बताते हैं, दे रहे हैं। मुझे लगता है ये पंजाब का असर है, क्योंकि कॉमेडी वाले लोगों के साथ पंजाब में बैठना उठना ज़्यादा हो रहा है, तो वो कॉमेडी अब delhi के लिए कर रहे हैं। ये आतंकवाद जैसा विषय, आतंकवाद जैसा नाम, उसको हास्य के रूप में लेकर प्रस्तुत करना, ये कितना संवेदनशील विषय है। और हमारे delhi के मुख्यमंत्री जी एक नई शब्दावली लेके आए हैं ढूंढ के कि स्वीट आतंकवाद, मतलब ये आतंकवाद को भी मजाक बना रहे हैं, आतंकवाद को भी गंभीरता से नहीं ले रहे, और उनके खिलाफ जो गंभीर आरोप लगे हैं उनको एक हंसी का, मजाक का पात्र बनाकर उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। माननीय केजरीवाल जी, ये delhi की जनता भूलने वाली नहीं है। इन शब्दों को भी, और जो आपके लिए कुमार विश्वास ने कहे उन शब्दों को भी, और जो आपकी मूल भावना है उसको भी, ये आपको आने वाले चुनाव में, चाहे वो निगम के हों चाहे वो delhi के विधानसभा के हों, उसमें आपको भुगतना पड़ेगा।
नहीं, अगर कह रहे हैं कि मैं भ्रष्टाचारी हूँ, आतंकवादी हूँ, तो प्रधानमंत्री जी ने बहुत सारी रेड डलवाई हैं, लेकिन आज तक कुछ नहीं मिला, फिर क्यों नहीं पकड़ा गया आज तक मुझे?
देखिए, ये अपने आप को स्वयं सर्टिफिकेट देते हैं। ये पहली भारत की संस्था ऐसी है जो खुद को अपने घर में ईमानदारी का सर्टिफिकेट स्वयं बांटते हैं। कभी इनको किसी ने ईमानदार कहा नहीं, कभी इनको किसी ने अच्छा कहा नहीं, ये स्वयं को अपने आप सर्टिफिकेट देते हैं। इनकी एक मानसिकता मेरी समझ से बाहर है कि क्या करना चाहते हैं। इस delhi को आवश्यकता है साफ पानी की, इस delhi को आवश्यकता है समय पे बिजली की, इस delhi को आवश्यकता है पॉल्यूशन मुक्त की, इस delhi को शराब की आवश्यकता नहीं है, इस delhi को अराजकता की आवश्यकता नहीं है, इस delhi को आतंकवाद की आवश्यकता नहीं है, इस delhi को अलगाववाद की आवश्यकता नहीं है, और मैं कह दूं आपको, इस delhi को आपकी भी आवश्यकता नहीं है जो इस देश में अलगाववादियों को सपोर्ट करती है, आतंकवादियों को उसकी भावनाओं से समर्थन रखती है।
कह रहे हैं कि सोचा नहीं था कभी कि जो राहुल गांधी वो प्रधानमंत्री उनके पद चिन्हों पर चलने लगेंगे, क्योंकि राहुल गांधी ने बयान दिया ऐसा उल्टा सीधा तो उनने मान लिया कि हाँ केजरीवाल आतंकवादी है।
देखिए, राहुल जी हों या केजरीवाल जी हों, ये दोनों सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं।
नहीं, वो तो कह रहे हैं कि अब राहुल गांधी और भाजपा सारी पार्टियां मिलके सब एक हो गई और मुझे भ्रष्टाचार आतंकवादी बोल रहे हैं।
मैंने कहा ना, वो स्वयं को खुद से ही सर्टिफिकेट बांटते हैं, खुद से ही अपनी एक मर्यादा तय करते हैं, खुद से ही लाइन खींचते हैं, खुद ही से उस लाइन को पार कर जाते हैं। तो एक अलग मानसिकता के लोग हैं, इन्हें बात करनी चाहिए delhi के काम पर। ये बड़ी बड़ी बातें करते हैं मंच पर खड़े होकर के मैंने स्कूल बनाए, स्कूल बनाने वाला आतंकवादी हूँ। आओ ना मेरी विधानसभा में, आओ ना मेरे वार्ड में, दिखाओ ना मेरे यहाँ कौन सा कमरा बनाया है। एक भी कमरा बनाया है क्या मेरे यहाँ? एक भी नया स्कूल का निर्माण किया मेरे यहाँ? मेरे यहाँ चलो मेरे साथ, अभी मैं विद्यालय से निकलते बच्चों से पूछ लेता हूँ कि आपके यहाँ शिक्षा प्रणाली में कितना परिवर्तन आया है, आपका स्तर क्या है। वो बच्चे वहाँ से निकल रहे होते हैं, गलियों में गालियाँ देते, झगड़ा करते जाते हैं। ये इनके स्कूलों के निकलते संस्कार हैं। इनके यहाँ स्कूलों के अंदर संस्कार नहीं परोसे जा रहे, इनके यहाँ स्कूलों के अंदर शिक्षा नहीं परोसी जा रही। स्कूलों के माध्यम से अराजकता, भ्रष्टाचार की सीख देने की कोशिश की जा रही है। वो स्कूल भ्रष्टाचार के मंदिर बन चुके हैं।
नहीं, कह रहे हैं कि अभी आजकल प्रधानमंत्री और जो भाजपा के नेता हैं, कवियों के सारे के नींदों में केजरीवाल आ रहे हैं सपनों में। आपको लगता है कि ये सही बात है, सपने में आ रहे हैं केजरीवाल?
एक एक पहले एक टीवी में कार्यक्रम आता था, मुंगेरी लाल के हसीन सपने, तो मुझे वो याद आ जाता है कभी कभी इस तरह के वक्तव्यों से। मोदी जी न सिर्फ हम लोगों के लिए, इस राष्ट्र के लिए, पूरे देश के, पूरे विश्व के एक लीडर हैं और पूरा विश्व आज उनको आदर की दृष्टि से देखता है, एक बड़े लीडर की दृष्टि से देखता है और एक ऐसे व्यक्ति की दृष्टि से देखता है जो भारत को ही नहीं पूरे विश्व को शांति की तरफ, सौहार्द की तरफ, पॉल्यूशन मुक्ति की तरफ, पूरे विश्व की चिंता करता है। एक ऐसा लीडर उभर के आया है, उनका हमें नमन करना है, उनका आदर करना है और हम करते आ रहे हैं। और मैं केजरीवाल जी से भी कहता हूं कि आप जल्दी ही, आप भी मोदी जी की से कुछ सीख लेकर भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लो और कुछ उनके संस्कारों पर चलने लगो।
कह रहे हैं सारे भ्रष्टा भ्रष्टाचारी चोर लुटेरे सब इकट्ठे हो गए हैं केजरीवाल को दूर करने के लिए। कह रहे हैं कि मैं कब बोला ऐसा कि दो भारत के दो टुकड़े करके मैं प्रधानमंत्री, एक कभी पे विश्वास कर लिया।
भ्रष्टाचारी कौन?
कह रहे
भ्रष्टाचारी वो जो भ्रष्टाचार करे और दुनिया को पता हो, जनता को पता हो, जनता जवाब देगी। अभी हमारे निगम के अंदर इनकी निगम पार्षद रंगे हाथ पैसे लेते हुए पकड़ी गई है और उस पकड़ी गई बहुत दुर्भाग्य दुर्भाग्यपूर्ण बात है, मगर पूरी पार्टी उस भ्रष्टाचारी के साथ खड़ी है। ये सबसे बड़ा सबूत है इनकी पार्टी के द्वारा प्रायोजित सुनियोजित भ्रष्टाचार का। क्योंकि अगर वो व्यक्तिगत भ्रष्टाचार कर रही थी तो सिर्फ वो पार्षद जिम्मेदार थी, ये उसको पार्टी से निष्कासित करते, उसके खिलाफ कार्रवाई करते और उसके साथ
नहीं, कह तो रहे हैं कि सारी एजेंसियां फेल हो गई हैं, तो अब वो कभी को ही सारी एजेंसियों का मालिक बना दिया जाए।
नहीं तो क्या वो पार्षद पैसे लेते पकड़ी गई वो ठीक नहीं है? क्या वो पार्षद ने एडमिट किया वो ठीक नहीं है? क्या वो पार्षद धमका रही है एजेंसीज को, सी बी आई को, वो ठीक नहीं है?
नहीं, फिर तो वो तो अपने अपने आप को भगत सिंह बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि सौ साल पहले भगत सिंह थे हमारे, तो उन पर अंग्रेजों ने एक दावा किया था, आरोप लगाया था कि ये आतंकवादी हैं, और मैं उनको अपने आप का चेला मानता हूँ भगत सिंह का, और आज ऐसे ही मेरे साथ हो रहा है, इतिहास को दोहराया जा रहा है।
तो इन भगत सिंह ने, मतलब मुझे बड़ा ही कष्ट हो रहा है ऐसे शब्दों से कि भगत सिंह जैसे महान व्यक्तित्व को, जिनके जीवन से प्रेरणा लेकर हजारों लाखों सैनिक हमारे इस देश के ऊपर बलिदान हो गए, ये उसको अपने चरित्र से, अपने आप से कंपेयर करने की कोशिश कर रहे हैं। ये सरासर भगत सिंह जी की अपमान है और उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए, उनसे सीख लेनी चाहिए, उनके आचरण को जीवन में उतार कर आगे बढ़ना चाहिए। मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, वो भगत सिंह के बारे में कुछ भी बात कहें, बस मैं इतना कहूँगा कि वो हम कोई भी
भगत सिंह का अपना चेला बोल रहे हैं कि मैं उनका चेला हूँ भगत सिंह का।
हम कोई भी व्यक्ति उनके जीवन के आसपास भी नहीं हो सकता, इसलिए मुझे लगता है कि वो अतुलनीय है, उनसे हमें तुलना नहीं करनी चाहिए, ये एक निंदाजनक बात है।
तो आप जो delhi सरकार की नीतियों से प्रसन्न हैं? Buy one get one free कपड़ों पे होता था, अब शराब पर भी आपको कानों कान खबर लगी हो तो।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी निरंतर इस शराब नीति का विरोध कर रही है, प्रदर्शन कर रही है और पूरी तरह से प्रखर होकर हमने ठेके बंद कराने की भी कोशिश की है, बहुत सारे ठेके बंद भी कराए हैं और इस नीति के ऊपर हम लगातार काम कर रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी को ये शराब की नीति अस्वीकार है और इस देश की और delhi की जनता को भी ये नीति अस्वीकार है। लोग बहुत ही नाराज़ हैं इस विषय।
तो क्या इसकी तस्वीर एम सी डी चुनाव में देखने को मिल सकती है?
निश्चित निश्चित एम सी डी के चुनाव में इसका खामियाजा उनको भुगतना होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया।